तो हेलो दोस्तों, जब अचानक से मेहमान आ जाए और सामान हो कम तो इस तरीके से आटा और ब्रेड की रेसिपी बनाएँ। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ जो है हमने आलू ले लिया है बॉईल करके तो इसे जो है हम इसे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो मैं जो यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची डाल दे रही हूँ, इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे धन, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर। और अब इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। साथ में यहाँ पर मैं मैगी मसाला डाल रही हूँ। अब इन सभी को जो है एक साथ ही हम मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने आलू को जो है अच्छे से मिक्स करके फिलिंग तैयार कर लिया है। तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ जो है हमने गेहूं का आटा ले लिया है हाफ कटोरी। अब इसमें हम हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डालकर बैटर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ हमने बैटर तैयार कर लिया है। ये ना ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ज़्यादा पतला है। तो अब इसे भी हम साइड कर देते हैं और यहाँ पे हमने एक प्लेट ले लिया है। अब इसमें हमने ब्रेड ले लिया है, चार ब्रेड है और इस तरीके से जो है ना हम इसे काटेंगे। तो देखिए ब्रेड को जो है हमने इस तरीके से चौकोर पीस में काट लिया है। तो सभी ब्रेड को हम इसी तरीके से काटेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है हमने सभी ब्रेड को काट लिया है और अब यहाँ पर जो हमने आलू वाला फिलिंग तैयार किया था ना, वो इस पे अब हम अच्छे से लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने आलू वाला फिलिंग ब्रेड पे अच्छे से लगा दिया है। और अब यहाँ जो हमने आटा का घोल तैयार किया था उसमें अब इसे हम अच्छे से डिप करेंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से इसे डिप कर दिया है और हमने इधर तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तो तेल जो है अच्छे से गरम हो गया है। तो अब हमने जो ब्रेड तैयार किया था आलू के फिलिंग के साथ, वो अब इसमें हम एक एक करके डालते जाएंगे। तो देखिए यहाँ जो हमने सभी ब्रेड को डाल दिया है और एक साइड से जो है अब ये सिक गया है। तो अब इसे हम पलट देते हैं। तो यहाँ एक एक करके जो है हम सभी को पलट देंगे। तो देखिए हमारा यहाँ जो ब्रेड वाला नाश्ता है वो बन करके तैयार हो गया है। तो ये अच्छे से सुनहरा हो गया है। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से जो हम एक एक करके निकाल लेंगे जाली वाले छन्नी पर, जिससे इसमें एक्स्ट्रा जो भी ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने सभी को अच्छे से निकाल लिया है। थोड़ी देर हम ऐसे ही रखेंगे।
अब यहाँ दूसरा बैच भी हम तैयार कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने दूसरा बैच भी तैयार कर लिया है और ये भी बन करके तैयार हो गया। तो इसे भी हम सेम प्रोसेस के साथ निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो इसे देख करके कोई नहीं कह सकता है कि gehun Ke aate से और ब्रेड से बना है। तो अब इसे गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व करें या फिर टमाटो केचप या हरी चटनी के साथ सर्व करें। तो अगर ये रेसिपी आप सबको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें। कमेंट करें कि जो रेसिपी कैसी बनी है। तो एक बार इस रेसिपी को आप सब ज़रूर ट्राई करें। धन्यवाद। मिलते हैं कल फिर एक और नई रेसिपी के साथ।